Hi friends, welcome back to the channel. जो आज के इस वीडियो में हम नैशनल अचीवमेंट सर्वे के कुछ क्वेश्चन पेपर्स करने वाले हैं। अगर आपने आगे के वीडियोस मिस कर दिए हैं तो कोई बात नहीं, ऊपर जो आई बटन है वहां पे क्लिक करना, आगे के सारे वीडियोस की इन्फॉर्मेशन आपको वहीं से मिल जाएगी। और अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, तो आगे भी ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर इकतालीस कुछ इस प्रकार है। A tank है seven hundred litres of water. यहाँ पे हमारे पास सेवन हंड्रेड लीटर्स की एक टैंक है। Some water was used, now two hundred seventy five litres of water is remaining. How much water was used? आपके पास सेवन हंड्रेड लीटर्स की एक टैंक है, उसमें से कुछ अमाउंट का वाटर यूज हो चुका है, लेकिन रिमेनिंग है हमारे पास दो सौ पचहत्तर लीटर। तो कितना वाटर यूज हुआ है उसको हमें काउंट करना है। तो हम क्या करेंगे, सिंपल कैलकुलेशन करेंगे। जो हमारे पास टोटल अमाउंट ऑफ वाटर था उसमें से जितना अमाउंट ऑफ वाटर रिमेनिंग है उसको माइनस कर देंगे, और जितना हमारे पास माइनस करके आंसर आएगा उतना वाटर हमने यूज कर दिया है। सबसे पहले हमको कैरी लेना पड़ेगा, तो यहाँ पे आ जाएगा सिक्स, यहाँ पे नाइन और यहाँ पे उसका कैरी आएगा टेन। टेन में से फाइव जाएगा तो फाइव, नाइन में से सेवन तो टू, और सिक्स में से टू जाएगा तो यहाँ पे आ जाएगा फोर हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। यानी कि हमने फोर हंड्रेड ट्वेंटी फाइव लीटर्स का यूज़ किया है। और देखते हैं ऑप्शन में है, हाँ ऑप्शन में है, तो यही हमारा राइट आंसर है। Question number forty two, what comes next in the following pattern. यहाँ पे हमें कुछ पैटर्न दी गई है और आपको ये आइडेंटिफाई करना है कि आगे क्या आएगा। सबसे पहले यहाँ पे एक ट्रायंगल है, उसके बाद सर्कल, उसके बाद square, triangle circle square, triangle circle square. तो ट्रायंगल और सर्कल बोलते जाओ बोलते जाओ, triangle circle square, triangle circle square. तो यहाँ पे क्या आएगा, ट्रायंगल, उसके बाद सर्कल। तो हमारे पास जो ऑप्शन बी है वही इसका आंसर है। हम क्वेश्चन तैंतालीस को देखते हैं। Which object is three centimetres long. यहाँ पे हमारे पास चार अलग अलग ऑब्जेक्ट है और यहाँ पे हमको उसका लेंथ मेजर करना है। थ्री सेंटीमीटर्स लॉन्ग कौन है। यहाँ पे सबसे पहले कलर को देख लेते हैं। तो कलर यहाँ पे अगर डायरेक्टली इसको देखें तो ये फोर पे आता है, ज़ीरो से फोर, यानी कि वो फोर सेंटीमीटर लॉन्ग है, तो वो तो नहीं आने वाला। फिर उसके बाद है शार्पनर। शार्पनर की लेंथ यहाँ से टू और फोर तक ही जाती है, यानी कि ये टू से वन और टू, यानी कि शार्पनर तो टू स्टेप ही लंबा है। सिमिलरली इरेजर को अगर हम देखते हैं तो इरेजर भी फोर से स्टार्ट होता है और छः पे ख़त्म होता है, यानी कि दो स्टेप ही वो चल पाता है। तो अगर कलर नहीं है, शार्पनर नहीं है, इरेजर भी नहीं है, तो ऑब्वियसली मैच स्टिक आएगा, क्योंकि मैच स्टिक का जो लेंथ है तो ये यहाँ पे और यहाँ तक उसका लेंथ है, यानी कि दो से शुरू करके फाइव तक, तो टू से यहाँ पे वन, टू और थ्री, तो उसका टोटल लेंथ कितना हो जाता है, थ्री सेंटीमीटर। तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या हो गया, मैच स्टिक। बच्चों आगे का क्वेश्चन नंबर चौवालीस कुछ इस प्रकार है, what comes next. आपको नेक्स्ट क्या आएगा, यहाँ पे ट्वेल्व है, उसके बाद सिक्सटीन है, उसके बाद ट्वेंटी, उसके बाद ट्वेंटी फोर है। आपको यहाँ पे पैटर्न को पहचानना है, ट्वेल्व और सिक्सटीन में क्या डिफरेंस हो गया। ट्वेल्व में क्या करेंगे तो सिक्सटीन आता है तो प्लस फोर, और सिक्सटीन में प्लस फोर करेंगे तो ट्वेंटी आता है, ट्वेंटी में प्लस फोर करेंगे तो ट्वेंटी फोर आता है। तो सिमिलरली यहाँ पे प्लस फोर करने से क्या आना चाहिए, ट्वेंटी एट, और यहाँ पे प्लस फोर करेंगे तो आंसर क्या आएगा, थर्टी टू। और ये ट्वेंटी एट और थर्टी टू हमारे ऑप्शन में है तो है ट्वेंटी एट और थर्टी टू, तो यही है उसका आंसर। तो फाइनली अब हम इस मॉडल क्वेश्चन पेपर के आखिरी क्वेश्चन तक पहुंच चुके हैं। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस कुछ इस टाइप का है, cost of one pencil is rupees five, cost of four such pencils will be. आपके पास क्या डेटा है कि अगर आप एक पेंसिल लेने जाते हो तो आपको फाइव रुपीज़ पे करने होते हैं, क्योंकि एक पेंसिल की जो वैल्यू है, कीमत है, वो फाइव रुपीज़ है। तो अगर आपको ऐसी फोर पेंसिल्स लेनी है, फोर टाइम्स लेनी है, तो आपको फाइव इंटू फोर करना पड़ेगा, या फिर फाइव को चार बार लेना पड़ेगा, यानी कि five plus five plus five और प्लस फाइव। यहाँ पे दोनों कॉन्सेप्ट से आप क्वेश्चन को आंसर को ला सकते हैं, चॉइस आपकी है। तो फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी आता है और इन दोनों का भी फाइव फाइव प्लस करेगा तो टेन, फाइव फाइव प्लस करेगा तो टेन, और बाद में टेन टेन प्लस करेगा तो आ जाएगा ट्वेंटी। दोनों ही केस में आंसर आता है आपको, जैसे भी उसका आंसर ला सकते हो, आपको आंसर लाना है। तो फिलहाल इसका आंसर आ जाता है ट्वेंटी। तो बच्चों आज के वीडियो के लिए इतना ही। I hope ये वीडियो आपको काफी इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट पेपर के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए देखते रहें EDUTECH plus. Thank you.